हाई गाईज आप वैकोब बाक तो माय चैनल तो चलोजेते शिरू करते हैं सीधे वीडियो को तो यह से के आप देख सकते हैं कि मैंने अपने बालों को चार पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है तो यह देख सकते एक सेंटर पार्टिंग और तो साइड पार्टिंग तो आप वैसे ही लीजिए, क्रॉस का साइन बन रहा है एक तरीके से, तो ये देखिएगा कि मैंने थोड़ी सी स्लांटिंग लिए है, तो प्लीज आप ऐसे ही अपनी पार्टिंग कीजे बालो की, और मैंने सारे पार्ट्स को सिक्यॉर कर लिया है, रबर बैंड के साथ, तो आप भी ऐसे ही कर सकती हैं, तो चलिए शुरू करते हैं, तो मैं करती हूँ लोवर पार्ट्स से शुरू, तो चलिए शुरू करते हैं, तो लोवर पार्ट को करने के लिए मैंने अपनी फ्रंट वा सबसे पहले तो मैं आपको समझा तूँ कि हमें करना क्या ay basically तू सबसे पहले तू मैं आपको एक बात बता रही हूँ कि यहाँ पे आपको सारे बालों को सीधा स्ट्रेट रूफ की तरफ इपर अपने सर लेके जाना है और आपको जितनी लेड़ चए हिए उतनी तरवस्ट के हैं, आपको उतनी आपको लेंथ देख लेना है, आपको कित्ती कट करनी है, और बाकी tutti के बाल अगर नीचे गिर रहे है तो उसे गिरने दीजिए, क्योंकि हमें लेंथ-Retain रखनी है, और हमें सिर्फ barriers लेनी है अपने बालों में तो नीचे के बाल जो है वो नी क्योंकि मुझे अपनी लेंथ रिटेन रखनी है और उसके ऊपर मुझे थोड़ी सी लेयर्स जाली है तो देखे मैं इतने बालों में अब लेयर्स डालूंगी तो आप देख सकते हैं कि मैं इनको स्ट्रेट नहीं काट रही हूं मैं इनको पॉइंटिट काट रही हूं और बहुत ही बेकार लगेगा तो अगर आपको अपनी लेयर्स को मर्ज करना है बहुत ही ब्यूटिफुली अपने हिरस्टाइल के साथ तो इसको इस स्ट्रेट कभी मत काटिएगा तो देखे मैं इसको कैसे पॉइंट कट कर रही हूं और सीजर्स को मैं बालों के अंदर तक ल लेयर्स नहीं डाल रही हूं में मुझे जो लेयर्स चाहिए वो यह देखे एक शेप सी रिटेन होती है और इसी शेप के लिए मैं बस यह हलकी सी नीचे से लेयर देती हूं अपने बालों को और लेंथ को मैंने बिल्कुल नहीं छेडा है लेंथ वैसा के वैसी है मेरी तो मैंने बस यह हलकी सी यह देखे एक यह हलकी हलकी अगर आपको लेयर्स दिख रहे हैं तो यह बस यह लेयर्स दी है मैंने चलिए अब दूसी साइड में भी सेम उसी वे में हम कर लेंगे अपनी काटिंग तो गाइस मेरा यह हैर कट का वीडियो बहुत ज़एदा रिक्वेस साइडिस्फेक्शन मिलती है खुद बालो को अपने कट करके तो यह देखे सेम बे यहां पे भी मैं ऐसे कर रहे हूं और इधर से आप एक लेयर ले लीजे दूसरी साइड से ताकि आपको पता चल जाए कि आपकी जो बालो की कटिंग है दूसरी साइड में भी सेम लेवल क तो अब मैं इसे कट कर लूँगी तो थोड़ा सा मैसी है गाई इस कैमरा के सामने बट खुद से बाल काट तो ऐसा ही लगता है अभी आपको लग रहा होगा कि मैं यह पता नहीं क्या कर रहे हूं बट फाइनल रिजल्ट बहुत ही जएदा अमेजिंग आने वाले है आप द अब हम चलते हैं में जो हमारी फ्रंट लेर से उसकी तरफ और सर के उपर आएंगी यह बिलकुल थोड़े से बाल लिया थे पीछे से में जो बाल है वो सब आगे हैं और लेर उनी में ही डाली है मुझे तो अब इसको भी हम सेम वी में उपर की तरफ बिलकुल स्रेट की तरफ हम ऐसे लेंगे और अगर आपके बाल बहुत जएदा हेवी है तो आप इसको दो पार्ट में डिवाइड करके भी कर सकती है तो देखे जो बाल नीचे गिर रहे होंने गिरने दीजे और यह लेयर्स में इसमें अच्छी खासी लेयर डालोंगी देखे मैं अच्छी ख कर रही हो यहां पर तो ऐसे स्टंट्स मत कीजे तो बेटर है मैं क्योंकि तीन साल से अपने बाल काट रही हूँ तो मैं स्टंट कर सकती हूँ बट अगर आप फर्स टाइम अपने बाल काट रहे हैं तो बहुत ही ज़दा साफधान रहे हैं अपने बालों को गीले में मत चलेगा कि आपको कितने बाल काटने है हैं and yeah अगर आपके बाल उटीए कर ले हैं तो अपने बाल थीए लग मेंसके बात करने हमानर इसके बाद रोघ इसको करें रॉइक तो आप करत कर रही हूं इसको स्ट्रेट नहीं काटना है तो यह देखिए यह हो गया है अभी मैं आपको सारे बाले कटे करके दिखाऊंगे अभी हम दूसी साइड कर लेते तो यह देखिए मुझे यह जो राउंडी लुक आप देख रहे हैं साइड में वैसी लुक ही चाहिए थी तो च स्ट्रेट ऊपर की तरफ गाइज मैं अपने बाल बहुत बाल काट चुकी हूँ तो मुझे बिल्कुल आइडिया है कि मुझे कितना कितना दोनों साइड से काटना है बट आप लोग को मैं बोलूँगी कि आप दूसी साइड से गाइड लाइन भी लीजे अपनी मुझे इस स्ट्रेट आपको ऐसे ही इंसीजन कट करना है बिल्कुल स्ट्रेट मत काटिएगा मैं फिरसे आपको बूल रही हूं नहीं तो बहुत ही गंदी कटिंग आईगी आपके और बहुत ही ज्यादा विजिबल होंगी आपकी लेर्स मतलब स्ट्रेट लेर्स जैसे कि कि किसी ने किसी बहुत ही गलत तरीके से बाल काटे होते है तो ध्यान रखेगा इस चीज़ का तो देखिए कैसे राउंडेट कट आता है एक तम से तो चलिए अब इसको खोलते हैं और मैं आपको दिखाती हूं कि कैसी आई है तो देखिए सब का मैच कर लीजे सारी लेर्स की सब नीचे के लेर्स सब चेक कर लीजे अच्छे से एंड या तो यह मैं कैमरा जट कर रहे हूं ताकि आप लोग को अच्छे से दिखा सको और अगर आपको नीचे से स्ट्रेट कटिंग करने तो आप कर सकते हैं वह आप पर डिपेंड है पट मुझे ऐसे थोड़ा सा वी शेप में ही कट अच्छा लगता है तो मैं सको नहीं काट हूँगी तो यह देखिए मेरे लेज़ देखिया आपको अब आप विस यपल हो गए यहां पर बहुत ही अच्छे लेजर आयं यह तो यह अभी बीना स्टाइलिंग के इतने विस बल है तो सोचिए स्टाइलिंग के साथ बहुत ही जदा विसिबल होंगे मेरी नेक्स वीडियो में मैं आपको इसकी स्टाइलिंग करके दिखाऊंगी तो यह और दिखे बहुत ही प्यारे लेयर साए हैं मैं बहुत ही खुश हूँ अपने इस कट से So this is the way I cut my hair I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी and I'm sorry अगर ये ओफेंसिव लगी हो किसे भी professional hair stylist को but this is the way I cut my hair मुझे अपने खुद के hair cut ना ही खुद से पसंद है तो यह देखे बीचे से भी कितना clear बहुत ही अच्छा एक तम alignment में cut आया है कहीं भी उपनीचे कुछ नहीं है तो ये देखे बहुत ही अच्छा V-shape है मुझे ऐसी ही पसंद है ये देखे बहुत ही प्यारा लग रहा है सब कुछ कहीं से भी कुछ extra नहीं लग रहा है तो इस cut का ये ही फायदा है जिस वे में मैंने आपको बताया बहुत ही अच्छे से अगर आप पार्टिंग करेंगे और बहुत ही अच्छे से उसको cut करेंगे अगर तो आपका cut बिल्कुल similar आएगा ये देखे सारी layers पराबर है अगर आप front से और छोटे बाल काटना चाहते है तो आप काट सकते हैं बट मुझे ये अच्छे लगते हैं लॉंग ही तो याँ this was the cut अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like जरूर कीज़ेगा and subscribe कीज़ेगा and या future में फिर से कभी अगर आपको लगे कि मुझे आपको deeply आपको बताना चाहिए कि कैसे cutting करने है तो मैं बताऊंगी and please guys अगर आप थोड़े से risk ले सकते हैं तभी घर पर काटिएगा otherwise please मत कीज़ेगा क्योंकि you know मैं ज़्यादा care नहीं करतू इस चीज़ की क्योंकि घर की खेती है अगर थोड़ी सी प्राइ कीज़े बहुत ही अच्छे से अपने से cutting हो जाएगी आपके बालक यहन देखे बहुत ही प्यारा लूक आया है बहुत ही अच्छे से आया है without any styling और यहां लब यू आल बबाई